दोस्तों, आज के डेट में बहुत कम ही ऐसे लड़के होंगे जिनका कभी किसी लड़की से बातें नहीं हुई, जो कभी किसी लड़की से बातें नहीं करते या जिनकी कोई गर्लफ्रेंड नहीं है। दोस्तों, आज के डेट में ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सभी लड़कों की कोई ना कोई गर्लफ्रेंड ज़रूर है या फिर कोई ना कोई ऐसी लड़की ज़रूर है जिनसे कि वे लड़के बातें करते हैं। और अगर किसी लड़के के पास कोई गर्लफ्रेंड नहीं है तो वह लड़का गर्लफ्रेंड बनाने के लिए इतना ज़्यादा उतावला होता है कि उसे बस एक लड़की चाहिए होती है, चाहे वो लड़की कोई भी क्यों ना हो, कुछ भी क्यों ना करती हो, बस वो एक लड़की होनी चाहिए। दोस्तों, जब भी हम पहली बार किसी लड़की से मिलते हैं या फिर बातें करते हैं तो कहा जाता है your first impression is your last impression, यानी कि आपका पहला इंप्रेशन ही आपका आखिरी इंप्रेशन होता है। यानी कि पहली नज़र में ही आप जब उससे मिलते हैं तो पहली बार में ही आपको उसे impress करना होता है। अब दोस्तों, पहली बार में किसी लड़की को impress करना थोड़ा तो मुश्किल होता है, पर नामुमकिन बिल्कुल नहीं होता। तो आज की इस वीडियो को आप कंप्लीट ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको यही बताने जा रहा हूँ कि आप किसी लड़की को impress कैसे कर सकते हैं, वो भी पहली बार मिलके। तो दोस्तों, आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आपको यह वीडियो देखते वक्त कहीं पर भी ऐसा एहसास हो कि मैं आपको इरिटेट कर रहा हूँ या फिर बोर कर रहा हूँ, तो आप बेझिझक वीडियो को छोड़कर जा सकते हैं। लेकिन आप भी मुझसे एक वादा कीजिए कि अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो आप चैनल को सब्सक्राइब किए बिना नहीं जाएंगे। दोस्तों, पिछले वीडियो में हमारे लूज़र भाई ने कमेंट किया था। दरअसल लूज़र भाई का ये कहना था कि भाई मेरी कोई गर्लफ्रेंड नहीं है, फिर भी मैं आपका वीडियो देख रहा हूँ, भाई गर्लफ्रेंड बनाने की कोई ट्रिक बता दो। तो दोस्तों, यह वीडियो लूज़र भाई के कहने पर ही बनाई जा रही है। अगर आपको भी लव से रिलेटेड ऐसी कोई भी समस्याएं हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। हो सकता है कि अगले बार मैं आपके कमेंट को भी पिक कर लूँ और आपके उस कमेंट पर मैं एक डिटेल वीडियो बना दूँ। तो आइए अब मैं वीडियो स्टार्ट करता हूँ, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूँ दोस्तों, किसी भी लड़की से पहली बार मिलकर उस लड़की को impress करना थोड़ा तो मुश्किल होता है, पर आज मैं आपको कुछ ऐसी क्वालिटीज़ के बारे में बताने जा रहा हूँ। अगर आपके पास भी ये सारी क्वालिटीज़ होंगी तो फिर आपके लिए ये काम बिल्कुल भी मुश्किल का काम नहीं होगा। तो दोस्तों, अब वो क्वालिटीज़ क्या है, आइए मैं आपको बताता हूँ। ना दोस्तों, पॉइंट नंबर वन, आपके पास एक अच्छी पर्सनालिटी होनी चाहिए। अब दोस्तों, पर्सनालिटी से सिर्फ एक अच्छी शक्ल का ही होना नहीं होता, बल्कि अच्छी पर्सनालिटी का मतलब बहुत सी चीज़ें होती है, जैसे कि आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स कैसी है, आपका ड्रेसिंग सेंस कैसा है, आपका हेयर स्टाइल कैसा है, प्लस आप कहाँ से बिलोंग करते हैं और कौन सी लैंग्वेज का यूज़ करते हैं, बात करते वक्त बॉडी लैंग्वेज का यूज़ करते हैं या नहीं। ये सारी चीज़ें आपकी एक अच्छी पर्सनालिटी के अंदर आती है। तो अगर आप में एक अच्छी पर्सनालिटी होंगी, यानी कि अगर आप एक गुड लुकिंग अच्छी पर्सनालिटी वाले इंसान होंगे, तो फिर कोई भी लड़की आसानी से आपकी तरफ अट्रैक्ट होगी, आपसे impress हो जाएगी। लेकिन अगर आपके पास एक अच्छी पर्सनालिटी नहीं होगी तो आप एक अच्छी शक्ल लेकर भी किसी लड़की को आसानी से impress नहीं कर पाएंगे। ना दोस्तों, पॉइंट नंबर टू, किसी भी फील्ड में खुद को सक्सेसफुल बना लेना।
दोस्तों, वो फील्ड चाहे कोई भी क्यों ना हो, चाहे आप बिजनेस कर रहे हैं या फिर आप सरकारी नौकरी कर रहे हैं, अगर आप खुद को सक्सेसफुल बना लेते हैं तो ऐसे सिचुएशन में अधिकतर चांसेस होते हैं कि कोई भी लड़की आपसे आसानी से impress हो जाती है, क्योंकि जब आप लड़की को अपने बारे में बताते हैं तो ये एक अच्छी क्वालिटी में आती है कि आप एक सक्सेसफुल इंसान हैं। और आप यकीन मानिए, किसी सक्सेसफुल इंसान से कोई लड़की आसानी से impress हो जाती है, क्योंकि दोस्तों, अगर आप कुछ नहीं कर रहे हैं और अगर आप किसी लड़की से कहते हैं कि मैं कुछ नहीं करता, तो ऐसे सिचुएशन में उस लड़की के माइंड में आपके लिए नेगेटिव थॉट्स क्रिएट होते हैं। लेकिन अगर आप कहते हैं कि मैं इस फील्ड में नौकरी कर रहा हूँ या फिर मैं एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन हूँ, तो ऐसे सिचुएशन में आपके पास वो ज़रूरतों की सारी चीज़ें होंगी, तो ऐसे सिचुएशन में उस लड़की के माइंड में आपको लेकर एक अच्छी इमेज क्रिएट होगी और वो लड़की आपके बारे में सारी चीज़ें पॉजिटिव ही सोचेगी। तो ऐसे सिचुएशन में उस लड़की को impress करना ज़्यादा आसान होता है। ना दोस्तों, पॉइंट नंबर थ्री, आपके पास ढेर सारे पैसे होने चाहिए। दोस्तों, ये बात सुनने में थोड़ा सा बुरा ज़रूर लगता है, पर दोस्तों ये रियलिटी है कि अगर आपके पास बहुत ज़्यादा पैसे होगा तो कोई भी लड़की आपसे आसानी से impress हो जाएगी, क्योंकि दोस्तों पैसों से ज़रूरतें पूरी होती हैं और कोई भी इंसान बिना ज़रूरत के आपके साथ नहीं रहना चाहता। तो अगर ज़रूरतें पूरी होंगी तो कोई भी इंसान आपके साथ रहना चाहेगा। तो ये बात सुनने में अच्छी ज़रूर लग सकती है कि पैसों से सारी खुशियाँ नहीं खरीदी जा सकती, पर ये बात उतनी ही सच है कि उन चीज़ों से मिलने वाली खुशी के पीछे पैसा ही है। तो दोस्तों, अगर आपके पास बहुत सारे पैसे होंगे तो मैं दावे के साथ बता सकता हूं कि कोई भी लड़की आपसे आसानी से impress हो जाएगी, क्योंकि आप एक लग्जरियस लाइफ जिएंगे और आप जब एक लग्जरियस लाइफ जिएंगे तो ऐसे में किसी की भी नीयत फिसल जाएगी। और ये बात हंड्रेड परसेंट सच है, आप मानो या ना मानो, पर यही रियलिटी है। ना दोस्तों, पॉइंट नंबर फोर, खुद को फेमस इंसान बना लें। दोस्तों, यह पॉइंट इस बारे में तो मुझे आपको बताने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप ये खुद जानते हैं कि अगर आप एक फेमस इंसान होंगे तो ऐसे सिचुएशन में पूरी दुनिया आपके पीछे होगी। तो फिर चाहे सामने कोई भी लड़की क्यों ना हो, पर वो लड़की आपसे आसानी से impress हो जाएगी, आपको मेहनत करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों, अगर आप इन चार क्वालिटीज़ में से एक भी क्वालिटी अपनी लाइफ में अचीव कर लेंगे तो फिर आपकी लाइफ एक अलग ही मोड ले लेगी, आपकी लाइफ में सारी चीज़ें बदल जाएंगी और आप सोच भी नहीं सकते कि आपकी लाइफ इतनी बेहतर बन जाएगी। दोस्तों, इसके अलावा मैं आपको ये भी बता दूं कि आज से पाँच साल बाद कोई इंसान आपसे ये नहीं पूछेगा कि आपकी लाइफ में कितनी गर्लफ्रेंड्स रही है, बल्कि हर इंसान आपसे यही पूछेगा कि आप कितने पैसे कमाते हैं और आपका स्टेटस क्या है। तो दोस्तों, अगर आप इन चार क्वालिटीज़ में से कोई भी क्वालिटी अपनी लाइफ में अचीव कर लेंगे तो फिर आपका स्टेटस तो बेहतर होगा ही होगा, साथ ही साथ आपको वो भी मिल जाएगा जो आप लाइफ में पाना चाहते थे। तो दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप भी अपने वादे के मुताबिक चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और दोस्तों, आप इस तरह की और भी अमेजिंग वीडियोस के लिए हमारे साथ जुड़े रहिएगा। चलो फिर मिलते हैं इस तरह की और एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा। चलो फिर टाटा।